Skoda Octavia Facelift, Jack Automaker Skoda ने नई Octavia Facelift का टीजर जारी किया है, जिसमें इसके सिल्हूट, Illuminated Signature लोगो और नए हेडलेम्प की जलक दिखाई दी है. सेडान के नया मॉडल का इसी साल फर्वरी 2024 में ग्लोबल डेब्यू होगा. लेकिन, अभी स्पेसिफिक डेट का एलान नहीं किया ग ही है. लेकिन, उम्मीद है कि कंपनी देश में Limited Units में Plug-in Hybrid Powertrain के साथ Octavia RS IV पेश कर सकती है. स्कोडा की भारतिय बजार के लिए महत्वाकांक्शी यो जनाए हैं, जिसमें सुपब एक्जीक्यूटिव सेडान, नई कोडियाक SUV और बिल्कुल नई एन्याक IV EV जैसे प्रोड़क्ट पेश करना शामिल है. Global Skoda Octavia कई Powertrain Option के साथ उपलब्ध है, जिसमें 1.0L Turbo Patrol 110 भप, Mild Hybrid तक्नीक के साथ 1.5L Turbo Patrol 150 भप, 2.0L Turbo Patrol 245 भप, 1.4L Plug-in Hybrid और 2.0L Diesel Engine Option शामिल है. Facelift वर्जन में Engine Option समान रहने की उम्मीद है. हाला कि, Top Variants में AWD All Wheel Drive System पेश किये जाने की संभावना है. नई Skoda Octavia Facelift में होने वाले बदलावों में Revige Front Grill, LED DRL के साथ नए डिजाइन वाले Head Lamp और Revige Front Bumper हो सकते हैं. स्पाइ तस्वीरों में नए अलोई वील, अपडेटेट टेल लेंप और अपडेटेट रिय बंपर की संभावना भी नजर आई थी. हाला कि, केबिन के बदलावों की कोई जानकारी नहीं है. उम्मीद है कि इसमें Wireless Apple CarPlay और Android Auto Connectivity के साथ नए 10 इंच टथ स्क्रीन इंफोटे में सिस्टम मिल सकता है. वीदियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें.